हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आज इंटरनेट की दुनिया बहुत बड़ी हो गई है। हम सभी चाहते हैं कि इंटरनेट का इस्तेमाल हम लगातार करते रहें, चौबीसों घंटे हम इंटरनेट के माध्यम से अपने आप को जोड़े रहें। लेकिन ये समझना ज़रूरी है कि आखिर जिस इंटरनेट के माध्यम से हम एक दूसरे से जुड़ते हैं वह इंटरनेट कैसे हमें मिलता है और इंटरनेट का जो यह जाल है किस तरीके से काम करता है। दोस्तों, यहाँ पर एक इमेज के माध्यम से आपको थोड़ा इंडिकेट करवाना चाहूँगा कि जो इंटरनेट की पूरी व्यवस्था है पूरी दुनिया में वो कैसे काम करती है। यहाँ पर पूरी दुनिया का जो मानचित्र है, इस मानचित्र में आप देख रहे हैं कई सारी रंग बिरंगे जो लाइंस हैं वो आपको दिख रहे हैं। दरअसल ये लाइंस नहीं हैं बल्कि समुद्र के अंदर काम करने वाले ये cables हैं और इन्हीं cables के जरिए इंटरनेट की जो सुविधा है आप तक, देश दुनिया तक ये पहुंचती है। और यहाँ पर मैं आपको ये बताऊं कि 99% जो इंटरनेट ट्रैफिक है पूरी दुनिया में वो इन्हीं Undersea cables के माध्यम से संपन्न की जाती है। और इसी संदर्भ में आज की चर्चा में हम ये समझेंगे कि भारत को अभी हाल ही में कुछ नए Undersea cables की सहायता मिलने की बात की गई है और इस लिहाज से भारत का जो डाटा हाईवे है वो और बेहतर होने की संभावना जताई जा रही है। इसी संदर्भ में हम लोग ये जानेंगे कि आखिर भारत में किस तरीके से इंटरनेट कनेक्टिविटी का इस्तेमाल किया जा रहा है और ये भी जानेंगे कि आखिर Undersea cables को लेकर के जो कुछ चैलेंजेस हैं वो चैलेंजेस क्या कहते हैं। इन सब पर हम लोग एक एक करके बातचीत करेंगे। लेकिन चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि आज की तारीख हो गई है 21 अगस्त और यदि आपने अभी तक सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी के लिए इस P2I बैच को ज्वाइन नहीं किया है तो अभी भी आपके पास में मौका है, जल्द से जल्द इस बैच को ज्वाइन कीजिए और इसमें आप एडमिशन लेकर के जीएस की कंप्लीट तैयारी को एक बेहतर रूप प्रदान कर सकते हैं। प्रतिज्ञा 2.0 बैच में आप हिंदी, इंग्लिश या इंग्लिश इनमें से किसी भी माध्यम में एडमिशन ले सकते हैं। DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल करते हुए मात्र चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आप इस कोर्स का हिस्सा बन सकते हैं। तो निश्चित तौर पर यह कोर्स आपके जीएस की तैयारी को और बेहतर रूप प्रदान करने में आपकी मदद करेगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं। मैंने आपको बताया कि भारत में डाटा हाईवे को विस्तार देने की तैयारी की जा रही है और इसके लिए तीन Undersea cable प्रोजेक्ट को लेकर के सहमति बन रही है। ये जो तीन Undersea cable प्रोजेक्ट्स हैं, ये दोस्तों ध्यान रखिएगा कि इनका नाम क्या है, टू अफ्रीका पल्स, IAX और IEX, यानी कि इंडिया एशिया एक्सप्रेस और इंडिया यूरोप एक्सप्रेस इस नाम से इन तीन केबल प्रोजेक्ट्स के माध्यम से जो यह डाटा हाईवे है इसे और बेहतर करने की कोशिश की जा रही है और निश्चित तौर पर इससे भारत में जो इंटरनेट कनेक्टिविटी जैसी अड़चने हैं, इन अड़चनों को और अधिक दूर किया जा सकेगा और इसे और अधिक सुगम बनाया जा सकेगा, ऐसी संभावनाएं भी जताई जा रही हैं। यहाँ पर दोस्तों बहुत बेसिक तौर पर ध्यान रखिएगा, कई बार एग्जामिनेशन में ऐसे सवाल पूछ लिए जाते हैं कि आखिर ये हैं क्या, तो ये under sea data cable project के तौर पर जाने जाते हैं। ऐसे कई सारे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो अंडर सी प्रोजेक्ट्स हैं वो काम कर रहे हैं। इसमें जो भारत के स्तर पर हम बात कर रहे हैं वो इन तीन की बात यहाँ पर हम लोग कर रहे हैं। दोस्तों इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग और विस्तार से समझें तो यहाँ पर एक टेबल के माध्यम से इसे बताया गया है, जिसमें जो ये तीन प्रोजेक्ट हैं, टू अफ्रीका पल्स, इसमें जो कैपेसिटी दी गई है 180 टेराबाइट पर सेकंड की कैपेसिटी है। 45,000 किलोमीटर क्षेत्र में यह जो टू अफ्रीका पल्स के आधार पर जो केबल लाइंस बिछी हुई हैं पूरे विश्व में, वो यहाँ पर इंडिकेट किया गया है। और इसमें जो निवेशक हैं वो हैं एयरटेल, मेटा और सऊदी टेलीकॉम, और इनकी जो कनेक्टिविटी है वो है अफ्रीका, यूरोप, मध्य पूर्व के देश और साथ ही एशिया के भी कुछ हिस्सों में इसके माध्यम से कनेक्टिविटी देने की बात की गई है। इसके अलावा जो इंडिया एशिया एक्सप्रेस है, आई ए एक्स की जो मैं चर्चा कर रहा था, इसकी जो कैपेसिटी है ये है 200 टेराबाइट पर सेकेंड। ध्यान रखिएगा टीबीपीएस है, टेराबाइट पर सेकेंड की बात की जा रही है। और इसकी जो लेंथ है वो 16,000 किलोमीटर की इसकी लेंथ रहेगी, मतलब कि 16,000 किलोमीटर में यह जो केबल है ये समुद्र के अंदर बिछाया जाएगा। और इसमें जियो, चाइना मोबाइल जैसे जो निवेशक हैं वो इसमें अपनी भूमिका निभा रहे हैं। इसमें Mumbai, Singapore, Malaysia, Thailand, Sri Lanka जैसे जो देश हैं इनको इसके माध्यम से कनेक्ट किया जा सकता है। इसके अलावा आई ई एक्स यानी कि इंडिया यूरोप एक्सप्रेस के माध्यम से जो कैपेसिटी है वो भी 200 टेराबाइट पर सेकेंड की कैपेसिटी देखी जा रही है और लगभग 10,000 किलोमीटर का इसका जो विस्तार क्षेत्र है केबल का वो रहेगा। और इसमें भी जियो और चाइना मोबाइल के द्वारा जो निवेश है वो किए जाने की बात की गई है। और इसके अंतर्गत दोस्तों ध्यान रखिएगा कि मुंबई से फारस की खाड़ी और यूरोपीय देशों के साथ भी इसके माध्यम से कनेक्टिविटी की जा सकती है। तो ये जो तमाम गतिविधियां हैं इससे निश्चित तौर पर ये संभावना जताई जा सकती है कि जो ये कनेक्शन है, ये जो कनेक्टिविटी है डाटा हाईवे के माध्यम से वो और दुरुस्त हो सकती है। यहाँ पर ये जो cables हैं, इन cables का ही ये जो इमेज है यहाँ पर दिखाया गया है। इन cables को कई सारी परतों में लपेट करके और एक बड़े से आकार के ड्रम साइज में इनको लपेट करके और देन फिर एक जहाज़ के थ्रू, पानी के जहाज़ के थ्रू समुद्र के नीचे में इनको ले जाया जाता है और इनको बिछाया जाता है। तो ये सारी जो गतिविधियां हैं इसके माध्यम से की जाती हैं। मैं इसके ऊपर एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरीके से ये जो डाटा cables हैं या फिर ये जो undersea cables हैं ये काम करते हैं, किस तरीके से इनको समुद्र के अंदर बिछाया जाता है और किस तरीके से इनके माध्यम से इंटरनेट की सुविधाएं आपके घरों तक पहुंचती हैं। इसके बारे में भी एक अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल हम लोग इस टॉपिक को देख रहे हैं। इसमें मैं आपको ये भी बताऊं कि भारत को जो इसके माध्यम से लाभ संभावित हैं, इसमें पहला महत्वपूर्ण लाभ ये है कि भारत चूंकि खुद एक इंडो पैसिफिक रीजन से जुड़ा हुआ देश है, हिंद प्रशांत लोकेशन होने के कारण भारत इसके माध्यम से अपनी इंटरनेट कनेक्टिविटी को, इंटरनेट संपर्क को और अधिक बेहतर कर सकता है। इसके जरिए जो भारत की डिजिटल अर्थव्यवस्था है इसे और अधिक बूस्ट मिल सकता है, क्योंकि जाहिर सी बात है हम सभी जानते हैं कि भाई आज की दुनिया में, आज के समय में हम लोग इंटरनेट के माध्यम से ही डिजिटल इकोनॉमी को भी बहुत अधिक तरजीह दे रहे हैं, उसको अपना रहे हैं, लगातार उसको बढ़ावा दे रहे हैं, प्रोत्साहन दे रहे हैं। तो ऐसे में जब इंटरनेट की सुविधा और सुगम होगी और बेहतर होगी तो निश्चित तौर पर जो डिजिटल इकोनॉमी है इसे भी और बूस्ट मिलेगा। तो ये भी एक लाभ के दृष्टिकोण से देखा जा रहा है। इसके अलावा औसत प्रति व्यक्ति डाटा इस्तेमाल यदि हम भारत में देखें तो 24 जीबी प्रति माह के हिसाब से भारत में इसका इस्तेमाल किया जा रहा है और इसे इसी साल के दिसंबर तक 28 गीगाबाइट प्रति माह बढ़ाने की बात भी की जा रही है दोस्तों। और एट प्रेजेंट यदि हम देखें तो भारत में 1.2 बिलियन यूजर बेस है। कितना बड़ा है, बहुत ज़्यादा है, है ना। और इसके माध्यम से निश्चित तौर पर इसे और अधिक व्यापक रूप देने की कोशिश की जा सकती है आगे आने वाले समय में। तो सबसे पहली चुनौती अभी हाल ही के समय में तब सामने आई जब यमन वाले क्षेत्र में हाउदी विद्रोहियों के द्वारा इन डाटा cables को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई और इंटरनेट कनेक्टिविटी को एब्रप्ट करने की कोशिश की गई, इसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई। इसके अलावा जो दूसरा एक महत्वपूर्ण फैक्टर है वो है प्राकृतिक आपदा से जुड़ा हुआ, और इसमें सुनामी, ज्वालामुखी विस्फोट, भूकंप, इन सब के कारण भी कई बार जो ये cables होते हैं इन cables को नुकसान पहुंचता है और इसी के कारण इंटरनेट कनेक्टिविटी में दिक्कत आती है। इसे दुरुस्त करने की ज़रूरत है और इसके माध्यम से जो इंटरनेट कनेक्टिविटी है इसको बेहतर किया जा सकता है। इन चुनौतियों का समाधान देशों के स्तर पर करने की आवश्यकता है। तो आज की चर्चा में मैंने इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर बातचीत की, जिसमें हमने ये देखा कि वर्तमान में undersea cable को लेकर के भारत को क्या कुछ नई सुविधाएं मिल सकती हैं, क्या उनकी स्पीड रहेगी और साथ ही क्या कौन-कौन से ऐसे नेटवर्क्स हैं जिसके माध्यम से भारत को इंटरनेट डाटा हाईवे में और अधिक उत्थान देखने को मिल सकता है, भारत को किन किन स्तरों पर लाभ मिल सकता है और साथ ही इन cables के कंटेक्स्ट में जो चैलेंजेस हैं वो चैलेंजेस क्या हैं, इसके बारे में भी हम लोगों ने डिस्कस किया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर मैं आपको फिर से बता दूं कि प्रतिज्ञा 2.0 बैच में जो P2I बैच है, प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच, इसमें एडमिशन की आज अंतिम तिथि है। यदि आपने अभी तक इस बैच को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्द से जल्द इस कोर्स का हिस्सा बनिए। DILIPLIVE कोड का इस्तेमाल करते हुए चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। 19 अगस्त से इसमें कक्षाएं शुरू हो चुकी हैं, तो इस कोर्स से जुड़ने के लिए आज ही इनरोलमेंट लीजिए और अपनी जीएस की तैयारी को और बेहतर बनाइए। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण सूचना मैं आपको दे दूं कि P2I बैच के अंतर्गत जो हम क्लासेस करते हैं उन क्लासेस को आप पहली बार StudyIQ IAS के हिंदी चैनल पर लाइव देख सकते हैं डेमो के तौर पर, जिसमें मनीष सर विज्ञान और प्रौद्योगिकी की कक्षा कंटिन्यू कर रहे हैं और इसमें प्रतिरक्षा एवं टीकाकरण का टॉपिक कल यानी कि 22 अगस्त को शाम 6 से 9 के बैच में वो पढ़ाएंगे। तो आप सभी का इस बैच में स्वागत है। StudyIQ IAS Hindi के वाईटी चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर आप इसको लाइव देख सकते हैं और आप अनुभव कर सकते हैं कि किस तरीके से हम सभी फैकल्टीज P2I बैच के अंतर्गत क्लासेस लेते हैं और किस तरीके से आपको इससे बहुत कुछ समझने में मदद मिलेगी। मिलते हैं फिर किसी और टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखिए। All the best.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।